हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर खबर सबसे पहले पहुँचे आपके पास अपराधियों ने हत्या कर पच्चास हजार रुपए की लूट को अंजाम दिया है पिछले दस फरवरी की बीती रात बेखाफ अपराधियों ने सेवा निवरित प्रखंड कृशी पदादिकारी गणपती जहां के घर में डकैती करते हुए मारपीट की वहीं ग्रेस्वामी के मित्र सेवा निवरित सिक्षक मुनिलाल चौपाल की हत्या कर दी डकैतों के हमले से ग्रेस्वामी गणपती जहा भी घायल हुए है वहीं ग्रेस्वामी के दोरा हल्ला करने पर हतियार से लैस अपरादी रात के अंधेरे का फाइदा उठाते हुए भागने में कामियाब हो गए मुनिलाल चौपाल पर लोहे के रोड से हमला कर लेली जान वहीं घटना के सूचना मिलने के बाद पुलिस घटना इस्थल पर पहुँची है खोजी कुत्तों की मदद से मामले की जांच में पुलिस जुट गई है मौके से एक खंती पुलिस ने बरामत की है जिस खंती से अपराधियों ने सेवा निवरित प्रखंड सिक्षा पदादेकारी गणपती जहा के सिर पर वार कर जखमी कर हतियार के बल पर उनसे चाबी छीन कर लूट को अंजाम दिया वहीं घायल गनपती जहाने कहा कि अपराधियों ने हमारे घर पर हमला करते हुए 50,000 रुपया मुबाइल के साथी आलमारी को तोड़ सामान ले जाने में कामयाभी हासिल कर ली है उसी करम में अपराधियों ने हमारे मित्र साम मैनेजर मुनीलाल चौपाल की हत्या कर भी फरार हो गये हैं अपराधियों की गिरफतारी के लिए पुलिस लगातार छापे मारी कर रही है दर्भंगा के वरियपुले सदिक्चक बाबूराम ने कहा कि इस मामले में अब तक एक संदिक्द को हिरासत में लेकर पूस्ताच की जा रही है वहीं उन्होंने इस घटना में ग्रेस्वामी के मित्र को अपराधियों के सर पर प्रहार कर उनकी मौत की बात बताई है उन्होंने कहा है कि दकैती में 50,000 रूपए लूट की बात सामने आ रही है वरियपुले सदिक्चक ने कहा कि इस मामले का जल्द उद्भेदन कर अपराधियों को सलाकों के पीछे भेजा जाएगा तो यह बड़ी कबर इस वक्त दर्भंगा से आ रही है जहां दर्भंगा जिले के घंस्यामपूर्थाना चेत्र के रस्यारी गाउं में बेखौफ अपराधियों ने हत्या कर 50,000 रूपए लूट लिए है इस समझ में संदिक दिलोगों को ह्यासत में दिया गया तो इस ताज की जारी है नामले के जल्दी उखे जाएगा अभी कैश का पचाहजार के लगवर कैश की बाद बताई जारी है सारे बारा बज़े से एक बज़े रहती ही दिश्यारी हमरा था पचाहजार कास लगवर लागे लगवर और नहीं हमर किस लगवर